हेलो दोस्तों, गेट समेशिर्स में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम दो क्वेशन डिसक्स करने जा रहे हैं और दोनों ही क्वेशन सौफवेर इंजिनिरिंग के इंपोर्टेंट टॉपिक्स में से हैं तो फटा वट से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर विए तक आपने नहीं किया और प्लीज प्रेश अबेल बटन ताकि आपको सारी लेटेस नॉटिफिकेशन मिलती रहें तो स्टार्ट करते हैं कोशन नमबर वन से प्रोजेक्ट रिस्क फेक्टर इस कंसीडर इन विच मॉडल यहाँ पर मेरे पास चार ओप्शन दिये हैं और चार ओप्शन थे स्पाइरल मॉडल, वाटरफॉल मॉडल, प्रोटोटाइपिंग, एंड आइटरेटिम मॉडल तो इन चारों मॉडल में से रिस्क फेक्टर जो है वो हम किस में कैलकुलेट करते हैं तो गाइज इस टाइप का जो कोशन है, related to the modeling तो modeling से related जो कोशन है वो आपको maximum theory question ही मिलेगा कि हर एक model के अंदर कौन-कौन से steps है, उन steps से related जो है आपको question मिल सकता है यहाँ पे अगर हम बात करें, इस question का answer क्या हैगा, spiral model because spiral model में हम करते क्या है, चार हमारे पास quarter ने उड़ते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते है, requirement gathering and specification मतलब हम सबसे पहले क्या करेंगे, requirements को gather करेंगे या आप कह सकते हो कि all the specifications we will specify कि हमें क्या कुछ करने और उसके बाद जो second phase है, वही है आपका risk analysis phase risk analysis और basic के लिए अगर हम बात करें spiral model की, तो इसको हम risk driven model भी बोलते हैं risk driven के साथ साथ इसको meta model भी बोलते हैं because यह बात करता है risk से related, मतलब जो भी आप project बना रहे हो जो भी आप software बना रहे हो, उसमें क्या risk factors आ सकते हैं जैसे अगर simple से example दूँ, तो security is one of the risk factors आप कोई भी login बना रहे हो, जिसके अंदर login है जहां पर कहीन है कि password या OTP से related कुछ भी है तो वहाँ पर कहीन है कि आपको risk को पहले ही सारे risk को analysis करना पड़ेगा और उससे related आपको कुछ न कुछ, जो solutions है, वो आपको provide करने पड़ेंगे उसके बाद जो third है, third phase में हम क्या करते हैं model जो है, वो design करते हैं और model design करने के बाद, एक basic model हमने design किया और finally फिर हम क्या करते हैं, customer को दुबारा से दिखाते हैं customer से हम क्या लेते हैं, feedback, जिसको आप कह सकते हूं कि customer से हमने evaluate करवाया customer से feedback ली और जो भी उसने feedback भी दी, उसके basis पे, अगर वो satisfied है तो उसके बाद हम next जो है, वो design और coding वगएरा पे जाएंगे otherwise अगर वो नहीं है satisfy, तो दुबारा से फिर जो भी specifications के अंदर change करना है या जो भी हमें कोई नई requirement चाहिए तो उस पे जाएंगे अगर वो risk related भी, अगर और कोई concerned है, तो वो उससे related बात करेगा तो उससे related हम काम करेंगे, और फिर हम दुबारा से क्या करेंगे prototype जो है या जो model है हमारा, उस model में हम changes करेंगे और फिर उसके बाद हम दुबारा से फिर customer को जो है वो evaluate करवाएंगे अगर वो satisfied है, उसके बाद हम जो है वो next phase पे जा सकते हैं और next phase में हम क्या करेंगे, designing, coding, testing otherwise हम इस तरीक इसको दुबारा से करते रहेंगे तो यहाँ पे यह पूरा का पूरा focus किसके उपर है, customer के उपर है तो customer की feedback के basis पे जब customer fully satisfied है उसके बाद हम जो actual designing जो है वो start करते हैं So this is the spiral model ऐसे ही अगर हम बात करें prototype model में तो prototype model में हम generally क्या करते हैं कि customer से हमने interact किया उसके basis पे SRS बनाया, एक quick model बनाया जिसको mock-up बोलते हैं या फिर उसको prototype बोलते हैं उस prototype को हमने build किया और उसके बाद हमने दुबारा customer को दिखाया अगर customer satisfied है तो okay हमने फिर उसको designing phase में डाल दिया और finally coding करने के बाद, testing करने के बाद उसको maintenance phase में डाल दिया otherwise हम उसके अंदर जो भी changes वहाँ पे करते हैं लेकिन यहाँ पे कई भी हमने risk से related कोई भी बात नहीं करनी ऐसी iterative model के अगर हम बात करें तो iterative model में भी हम क्या करते हैं सबसे पहले जो भी हमारी analysis है, gathering phase उसके बाद हम designing phase पे जाते हैं designing के बाद हमारे पास जो coding का phase है और finally हमारे पास आता है coding के बाद हमारे पास आता है let's say testing का तो testing के बाद मलब वो iterative way में जो है वो काम चलता है तो यहाँ पे इसमें भी अगर हम बात करें तो कोई भी risk से related है यहाँ पे कोई भी बात नहीं है और ऐसी ही अगर हम बात करें waterfall model की तो वहाँ पे भी हम risk से related कोई भी बात नहीं करते है तो risk जो है वो analysis यह risk factor जो है वो हम consider करते हैं किसके अंदर spiral model next question is the number of function point of our proposed system is calculated as 500 suppose the system is planned to develop in Java and LOC by FP ratio of Java is 50 estimate the effort required to complete the project using the effort formula of basic Kokomo given below this is the formula given for the basic Kokomo so the question is based on the Kokomo model और Kokomo model के basis पे हम क्या find out करते है effort and cost estimation तो हमारा जो flow है वो कैसे काम करते है हम यहाँ पे सबसे पहले हमने क्या करना है size estimation जो है वो calculate करना होता है तो size estimation की अगर हम बात करें size estimate calculate करने के बाद हमें finally पता लगेगा efforts का और effort calculation करने के बाद हमारे पास आता है cost कितनी आएगी मतलब cost को हमने estimate करना होगा और हमारा schedule schedule या कह सकती हो आपका time कि आपका time को भी आपको estimate करना पड़ेगा कि कितना time जो है वो लगेगा तो यह जो हमारा flow इस तरीके से चलता है सबसे पहले में क्या find out करना है size estimation तो size estimation जो है वो project का कैसे पता लगेगा दो तरीकों से हमारे पास पता लगता है या तो हमारे पास है line of code या फिर है हमारे पास function point तो यहाँ पे अगर हम इस question की बात करें यहाँ पे function point जो है वो हमें दिया हुआ है function point जो है वो proposed system का कितना है 500 और दूसरा अगर हम इस project को java में develop करते हैं तो loc by fp ratio is given as 50 हमारे पास जो है java की loc by fp ratio कितनी दिवी है 50 और हमें पता है कि fp जो इस project का वो कितना है function point जो है वो कितनी value है 500 तो अगर आप fp की जगा 500 put करो तो loc आप calculate कर सकते हो तो line of code कितना आगया आपका 50 into 500 which is 25,000 तो यह आपका line of code आगया अब line of code के basis पे आपको पता लगेगा कि किस type का project है किस type के project का मतलब है कि क्या यह basic के अंदर आता है यह आप कह सकते हो कि क्या यह simple के अंदर आता है या फिर semi-detached या फिर हमारे पास है embedded तो simple को यह आप कह सकते हो organic तो organic का जो size है वो किसके उपर depend करता है line of code अगर आपके पास 50K है up to जो है वो line of code कितना ओन चाहिए up to 50K और अगर इस से उपर है मतलब 51 से लेके 300K तक है तो वो आता आपका semi-detached और अगर उसके बाद मतलब more than अगर 300K है तो तब आप कह सकते हो कि यह type of यह basically क्या है based on the complexity तो आपका जो project है वो किसके अंदर आता है अगर हम बात करें इस question की तो 25,000 तो 25,000 line of code जो है वो less than 50,000 है तो आप कह सकते हो organic के अंदर आता है तो organic में हमारे पास यहाँ पर अगर हम बात करें basic kokomo model तो basic kokomo model भी हो सकता है intermediate kokomo model भी हो सकता तो आपको उनके diagrams और values of A and B यह आपको याद होनी चाहिए although इस question में A और B की value आपको directly दी हुई है लेकिन A और B की value जो यह constantine constants की value जो है वो आपको उनका table आपको याद होना चाहिए तो बस अब करना क्या है आप simply यहाँ पर value पुट कर दो A की value आपको दी हुई है 2.5 kloc का मतलब क्या है kilo line of code kilo का मतलब क्या होता है k का मतलब होता है 1000 अगर हम बात करें 1k 1k का मतलब क्या है 1000 तो यहाँ पर हमारे पास अगर बात करो c की value कितनी होगी 25 और उपर जो है b की value कितनी है 1.0 तो अगर आप इसको calculate करो तो यह आपका answer आएगा 62.5 pm क्योंकि effort जो है effort को हम denote करते है pm pm का मतलब है person month तो pm की value यहाँ पर कितनी आ रही है 62.5 तो इस तरीके से जो है वो हम calculate करते है question related to the kokomo और इसके उपर में आपको बताना चाहता हूँ कि kokomo model के उपर आपको numerical जो है near about हर साल आपको इसके related जो है वो question मिलेगा ही मिलेगा तो बहुत ही simple level of questions है तो इसको अच्छे से करके आना ध्यान से करके जाना और question की इस जो statement अब ध्यान से read करना कई बर student क्या करते है यहां पर उन्होंने 500 को या इसकी जो ratio जो है वो इसको calculate नहीं किया या उन्होंने fp को अच्छे से देखा नहीं तो यहां पर कहीं नहीं line of code में या जब हम इसको cake में convert करते है किलो में convert करते हैं तो वहां पर कहीं ना कहीं